जब लॉइन्स सफारी देखने पहुँचे मुलायम सिंग यादब बेटे के विकास मॉडल को देख खुद रह गई मुलायम दंग नेता जी ने लॉइन्स सफारी की तारीफ में कह दी बड़ी बाद अखिलेश यादब का ड्रीम प्रोजेक्ट है लॉइन्स सफारी इटावा की लॉइन्स सफारी में तब हलचल और तेज बढ़ गई जब नेता जी मुलायम सिंग यादब खुद लॉइन्स सफारी के शेरों का दीदार करने पहुँचे एक तरफ बबबर शेर था तो दूसरी तरफ सियासत का शेर जिपसी में सवार नेता जी ने जब बेटे अखिलेश यादब के विकास मॉडल को देखा तो वो भी दंग रह गए और तारीफ में जो कहा वो हर किसी को चौका गया उतर प्रोदेश में जब अखिलेश यादब की सरकार थी तब कुछ ऐसे काम हुए जिनकी तारीफ हर कोई आज भी करता है और अब जब नेता जी ने बेटे अखिलेश के ड्रीम प्रोजेक्ट को देखा तो वो भी दंग रह गए अखिलेश यादब के विकास की तारीफ तो मॉलाइम सिंग यादब ने की ही साथ ही उनके विजन की सराहना करते हुए लोईन सफारी की शान में भी कसी दे गड़े अपने सुरक्षा गाड़ों के साथ जिपसी में सबार होकर नेता जी मुलाइम सिंग यादब इटाबा की लोईन सफारी पहुँचे थे बता दिया तो वहीं सत्ताधारियों पर भी निशाना साथ दिया इसके अलावा नेता जी मुलाइम सिंग यादब की तुलना शेर से कर दी अखिलेश यादब के अलावा सोशल मीडिया पर सपा के आधिकारिक पेजों पर इन तस्वीरों को शेर किया गया और कैप्शन दिया गया कि आधरनी नेता जी ने इटाबा में लोईन सफारी का भ्रमण किया समाजवादी पार्टी की सरकार में निर्मित इटावा लोईन सफारी परियटकों के लिए एक नायाब तौफा है इटावा की लोईन सफारी तो मुलायम सिंग यादब ने देखी ही अब वो मैनपुरी में कारिकरताओं के साथ एहम बैठक में हिस्सा लेंगे और उसके साथ ही कारिकरताओं को पार्टी की मजबूती के लिए एहम दिशा नर्देश भी देंगे उम्र के इस पड़ाओं में भी नेताजी मुलायम सिंग यादब पूरे जोश के साथ काम करते हैं और पार्टी की हर गत्विधी में हिस्सा लेने की कोशिश करते हैं नेताजी का जोश इस उम्र में भी ऐसा है कि सपा के तमाम कारिकरताओं उनसे आज भी प्रेड़ना लेते हैं और उनी के अंदाज में काम करने की बात कहते हैं देखना ये है कि मैंनपुरी में जब कारिकरताओं के साथ नेता जी मुलाइब सिंग यादा मुलाकात करेंगे तब वो क्या मंतर देंगे और कैसे पार्टी की स्थितियों में बदलाओ लाएंगे देरो रिपोर्ट मीडिया हल चल झाल झाल झाल